Welcome दोस्तों, CRIC FANTASY LEAGUE में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम टीम बनाने वाले हैं mls का मैच जो खेला जाएगा la Galaxy vs FC Dallas के बीच में। मैच स्टार्ट होगा सुबह आठ बजे। वीडियो ध्यान से सुनना, अगर आपको कुछ अच्छा करना है, ठीक ठाक करना है, क्योंकि दोस्तों कहीं ना कहीं mls का जो प्लेइंग इलेवन है उसको अनुमान लगा पाना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं और हम सभी जानते हैं कि mls में बहुत ज़्यादा गोल स्कोर भी देखने को मिल जाते हैं। बात करेंगे दोस्तों ला गैलेक्सी का, तो ला गैलेक्सी ये मैच होम में खेलेगा, वहीं एफसी डलास अवे खेलेगा। ला गैलेक्सी के रिसेंट फॉर्म की बात करें तो होम में दो मैचेस लॉस कर चुके हैं दोस्तों, जिसमें एक एक मैच में ये स्कोर भी नहीं कर पाए थे। वहीं एफसी डलास के अवे फॉर्म की बात करें तो ये लास्ट थ्री मैचेस लॉस किए हैं विथआउट स्कोर, एक भी मैच ये स्कोर नहीं कर पाए और आप देख सकते हो तीन मैचेस ये लॉस करके आ रहे हैं अवे में। क्लियर कट फेवरेट आपका ला गैलेक्सी होना चाहिए, स्पेशली हेड टू हेड में, बट ध्यान रखना ला गैलेक्सी से हर्नांडेज स्टार्ट नहीं करेगा दोस्तों। मैच का जो पॉइंट ऑफ व्यू है थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं FC Dallas head to head में आगे है। लास्ट कुछ मैचों की बात करें दोस्तों तो एफसी डलास नौ विन किया है, वहीं ला गैलेक्सी छः विन किया है। तो हेड टू हेड में आप देख सकते हो कि एफसी डलास कहीं ना कहीं आगे हो जाता है। अगर ला गैलेक्सी से हर्नांडेज स्टार्ट नहीं करेगा तो आप यहाँ से इक्वली मान के चलना कि दोनों टीमें कहीं ना कहीं ड्रॉ भी कर सकते हैं या एफसी डलास ओवरकम भी कर सकता है। क्योंकि दोस्तों एफसी डलास का देखा जाए तो देख सकते हो ग्यारह में पाँच ड्रॉ किए हैं, ये ड्रॉ करने में बहुत ज़्यादा कामयाब होते हैं। बात करेंगे दोस्तों स्टैंडिंग की, तो गैलेक्सी थर्ड पोजीशन पे है, ग्यारह में सात win, zero draw, four loss. अब देख सकते हो ग्यारह में सात विन, जो बहुत ही अच्छा है। वहीं पे दोस्तों एक भी मैच ये अभी तक ड्रॉ नहीं कर पाए हैं, हारे हैं तो हार गए हैं। बात करेंगे दोस्तों स्कोर की, तो ग्यारह में सत्रह स्कोर किए हैं जो अच्छा है। वहीं ग्यारह में सत्रह गोल कंसीड भी किए हैं। थर्ड पोजीशन की टीम है दोस्तों, सत्रह गोल कंसीड करना इनके लिए थोड़ा सा बैड है। डलास की बात करें ट्वेल्थ पोजीशन पे है टेबल पे। ये पोजीशन मत देखना दोस्तों, क्योंकि सॉरी ला गैलेक्सी के साथ ये हेड टू हेड में कहीं ना कहीं आगे भी रहे हैं। बातें पुरानी हैं, फॉर्म पुराने हैं, बट दोस्तों एफसी डलास के पास प्लेयर क्वालिटी अच्छी है। बात करेंगे ग्यारह में दो विन किए हैं, पाँच ड्रॉ किए हैं, चार लॉस किए हैं, ग्यारह में तेरह गोल किए हैं, वहीं में ग्यारह में सत्रह गोल कंसीड भी किए हैं। अगर देखा जाए डलास का तो एक गोल पर मैच कर देते हैं और कम से कम दो गोल या दोस्तों हम कह सकते हैं एक से वन प्लस गोल ये कंसीड कर भी लेते हैं। वहीं पे गैलेक्सी की बात करें तो 11 में 17 गोल, ये टीम भी कहीं ना कहीं एक गोल कंसीड कर ही लेती है। तो यहाँ पे मुझे नहीं लगता दोस्तों ये मैच स्पेशली क्लीन शीट कोई टीम विन कर सकती है। हाँ, फिर भी ला गैलेक्सी के साथ आप विथ क्लीन शीट खेल सकते हो। आपका अपोनेंट हो सकता है ला गैलेक्सी को पूरा पूरा नंबर दे और क्लीन शीट के साथ ही आए। तो बात करते हैं दोस्तों यहाँ से प्लेइंग इलेवन की। हो सकता है इस प्लेइंग इलेवन में बहुत सारे चेंजेस हो, तो वीडियो ध्यान से सुनना क्योंकि लगभग लगभग हम सभी प्लेयर्स के बारे में बात करने वाले हैं। एफसी डल सॉरी ला गैलेक्सी ला गैलेक्सी की बात करें दोस्तों तो ला गैलेक्सी का जो प्लेइंग इलेवन है कुछ इस तरीके से दिख सकता है। लास्ट मैच ये कंसास सिटी से टू जीरो से हार के आ रहे हैं। बात करेंगे बोन की, तो इनका कीपर होगा अराजुओ की बात करें ये आपको दिखने वाले हैं राइट बैक पे। इस टीम के बेस्ट डिफेंडर कह सकते हैं दोस्तों, आपको सबसे ज़्यादा डिफेंसिव पॉइंट देते हुए दिख जाएंगे। वहीं पे बात करें इनके सीजन की तो एक असिस्ट इस साल कर चुके हैं दोस्तों। पिछले साल सत्रह मैचेस खेले थे, एक गोल दो असिस्ट किए थे। कलुबैली की बात करें दोस्तों तो ये प्लेयर फ्रेंच फुटबॉलर है, चार मैचेस खेला है, विथआउट गोल असिस्ट रहा है, बट इस बंदे के अंदर दम है, ये कभी भी हेडर में स्कोर कर सकता है। डिपो इस डिफेंस से दोस्तों आपको मुझे ऐसा लगता है अराजो के बाद सबसे ज़्यादा डिफेंसिव पॉइंट देते हुए दिख सकते हैं। बिलाफाने की बात करेंगे तो ये प्लेयर कभी भी स्कोर कर सकता है, जीएल का बहुत बड़ा पिक है, as a captain vice captain आप इसको जरूर ट्राई कर सकते हो। mls twenty twenty Portland से खेलता था दोस्तों, चौबीस मैचेस खेला था, दो गोल पाँच असिस्ट किया था, तो कभी भी ये गोल स्कोर कर सकता है। तो यहाँ से जो इंपॉर्टेंट पिक होते हैं स्पेशली अराजो कालीबेली, विलाफाने, डिपोय या कॉलीबली, ये आपकी कॉल होगी। ये दोस्तों हेडर में अच्छा है, डिपोय डिफेंसिव ज़्यादा अच्छा है एज कंपेयर टू कॉलीबली। कलजेस्टन की बात करें, पेनाल्टी लेंगे, रिस्क लेना है एज ए वाइस कैप्टन आप इनके साथ जा सकते हो। ये प्लेयर अभी तक दो गोल कर चुका है, डिफेंसिव पॉइंट भी आपको देते हुए दिख जाएंगे। लेटजेट की बात करेंगे दोस्तों तो ये प्लेयर अमेरिकी सॉकर प्लेयर है, एक्सपीरियंस यूएसए में खेलने का है, एक इंपॉर्टेंट पिक होंगे, जनता के कप्तान है। हो सकता है दोस्तों मैं इनके साथ एज अ प्लेयर ही जाऊं, एक गोल और वहीं पे दो असिस्ट कर चुके हैं। खेलते हैं, सेफ जाना है, एज ए वाइस कैप्टन जाना, हो सकता है आपको मेरी टीम में एज अ प्लेयर ही दिखें। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ से रैबी लोसोन की। इस प्लेयर की बात करें, ये मालुगैसी फुटबॉलर है, एक मैच अभी तक खेला mls का, विथआउट गोल असिस्ट रहा। टायरोस लीगा टू में पैंतीस मैचेस में दो गोल दो स्कोर किया है, बट दोस्तों पिछले मैच में ये तीन टेकल किया था, इकहत्तर पासेस कंप्लीट किया था। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है इस इस मिड से ये आपको डिफेंसिव पॉइंट देते हुए दिख सकता है। तो एक पॉइंट पिक हो सकते हैं रिव्यू लोसान भी। अब बात करते हैं दोस्तों इस टीम के सबसे बड़े डिफरेंशियल पिक की, कैबराल की। बहुत ज़्यादा इग्नोर किया जा रहा है, बट इस बंदे की बात करें तो ये दो शॉट पर गेम लगा देता है दोस्तों। अब जो प्लेयर दो शॉट पर गेम लगा रहा है दोस्तों, कहीं ना कहीं कभी ना कभी स्कोर कर सकता है। एक असिस्ट कर चुका है वेलेंसिया वेल सॉरी ये दोस्तों ये खेलता है दोस्तों वैलेंसीनेस से लीगा टू में उनतीस मैचेस में सात गोल चार असिस्ट किया था। तो कहीं ना कहीं एक प्रोबेबल गोल स्कोरर थ्रेट भी होने वाला है कैबराल। वैचक्यूज स्टार्ट करता है, इग्नोर कर सकते हो हेड टू हेड में। आप जीएल में कप्तान वाइस कप्तान जरूर ट्राई करना। अब ये बात करते हैं हर्नांडेज की, मस्ट पिक ऑप्शन है, लीडिंग गोल स्कोरर हैं, दस गोल एक असिस्ट कर चुके हैं। जुबाक दोस्तों इनके प्लेस पे स्टार्ट कर सकता है, अगर ये स्टार्ट नहीं करते हैं तो जुबाक स्टार्ट करता है, ट्राई कर सकते हो। ला गैलेक्सी सेकेंड डिवीजन में इक्कीस मैचेस जुबाक खेला है और नौ गोल एक असिस्ट किया है, तो एक डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं। बट मैं उनके इनको अगर दोस्तों यहाँ से हर्नांडेज स्टार्ट नहीं करता है तो मैं इनके दोनों स्ट्राइकर को इग्नोर कर दूंगा, कोई भी स्टार्ट करे। तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखना। बात करें दोस्तों most goal assist La Galaxy से, तो हर्नांडेज दस गोल एक असिस्ट, लेटजेट एक गोल दो असिस्ट, सेंटोस एक गोल, अल्वारेस एक गोल, अराउजो एक गोल, स्टायरस एक असिस्ट, वेजक्यूज एक असिस्ट, ग्रैंड सीर दोस्तों अगर कलजेस्टर नहीं खेलता है तो ये बंदा खेलेगा, ग्रैंड सीर खेलता है, ट्राई कर सकते हो, हेड टू हेड में जा सकते हो, प्लेयर के पास क्वालिटी है, कभी भी स्कोर कर सकता है, फ्रेंच फुटबॉलर है, ग्यारह मैचेस खेला है mls का, एक असिस्ट किया है। ये दोस्तों ब्रिज लीगा वन में चौबीस चौबीस मैचेस खेला था, तीन गोल एक असिस्ट किया था। लगभग ये आपको टेकल्स के पॉइंट दे सकता है, तो एक डिसेंट से पिक हो सकते हैं ग्रैंड सीर। विलियमसन एक असिस्ट, जुबाक एक असिस्ट, कैबराल एक असिस्ट। जुबाक स्टार्ट करता है, रिस्क टेकर हो, ट्राई कर सकते हो, बट मैं इसको इग्नोर कर दूंगा। ये दोस्तों सेकंड डिवीज़न में जो ला गैलेक्सी का सेकंड डिवीज़न है उसमें 21 मैचेस में 9 गोल एक असिस्ट किया है, तो आप देख सकते हो इसका स्टैट्स रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। ट्राई करना है, रिस्क टेकर हो, जा सकते हो। ला गैलेक्सी फेवरेट जा रहे हो, हंड्रेड परसेंट इसके साथ जा सकते हो। तो दोस्तों यहाँ से बात करते हैं सबसे ज़्यादा टेकल्स की, तो सबसे ज़्यादा टेकल्स आपको अराजुओ से दिख जाएंगे, सबसे ज़्यादा इंटरसेप्शंस भी दिखने वाले हैं और सबसे ज़्यादा पासेस इस टीम से दोस्तों कंप्लीट करते हुए आपको दिख सकते हैं यहाँ से रिवो लिसॉन, ये आपको दिखने वाले हैं। कहीं ना कहीं सेकंड में ये आपको सबसे ज़्यादा टेकल्स भी करते हुए दिख जाएंगे। बात करें गोल स्कोरिंग थ्रेट की, तो यहाँ से सबसे ज़्यादा गोल स्कोरिंग थ्रेट जिससे हो सकता है वो कैबराल हो सकता है, क्योंकि ये दो शॉट पर गेम लगा देता है। उसके बाद यहाँ से कैलजेस्टन पेनाल्टी लेगा, लेजेट, और यहाँ से दोस्तों सबसे बड़ा अगर हर्नांडेज स्टार्ट करता है दोस्तों तो हर्नांडेज सबसे बड़ा होगा। अगर ये स्टार्ट नहीं करता, जो मुझे लगता है इसके प्लेस पे जुबाक स्टार्ट करेगा, अगर ये नहीं स्टार्ट करता है तो कैबराल बहुत बड़ा गोल स्कोरिंग थ्रेट हो सकता है। उसके साथ साथ जुबाक भी होगा क्योंकि सेकंड डिवीज़न में अच्छा किया है। तो दोस्तों अब बात करते हैं एफसी डलास के प्लेइंग 11 की। एफसी डलास का जो लास्ट मैच था, इनका लास्ट मैच था दोस्तों वैंकूवर वाइट कैप्स से जो दो दो से ड्रॉ किया था, जिसमें पेपी का एक गोल था और यहाँ से दोस्तों फेरेरिया का एक असिस्ट था। तो ये प्लेयर इंपॉर्टेंट है, आप चाहो तो इनके साथ ट्राई कर सकते हो। ये पिछले मैच के गोल स्कोरर रह चुके हैं। तो बात करते हैं दोस्तों अब इनके प्लेइंग 11 की। तो यहाँ से म्यूरर इनका कीपर होगा, आपको चे देखने वाले हैं राइट बैक पे, दो centre back Bryson Burgess, Nelson left back पे। नेल्सन जीएल का बहुत बड़ा पिक है, आप इसको कप्तान वाइस कप्तान ट्राई कर सकते हो। बात करेंगे चे की दोस्तों, ये बंदा तीन मैचेस खेला विदाउट गोल असिस्ट रहा है। इस टीम से इनके डिफेंस से सबसे ज़्यादा पॉइंट देने वाला है चे, बट इसका सिलेक्शन आप परसेंटेज बहुत ही लो है। पिछले कुछ मैचों से ये थोड़ा सा वीक हुआ है, बट दोस्तों ध्यान रखना इनके डिफेंस से सबसे ज़्यादा पॉइंट विदाउट गोल असिस्ट चे ही दे सकता है। ब्रेसन की बात करेंगे, स्पेशली इनसे गोल स्कोरिंग थ्रेट भी दिखेगा। दस मैचेस mls के खेले हैं, एक गोल कर चुके हैं। वहीं सीरिया ए खेला है दोस्तों, तो एक एक्सपीरियंस प्लेयर है, आप जाना चाहो तो जा सकते हो। बर्गेस की बात करेंगे स्पेशली, तो ये प्लेयर दोस्तों सॉकर प्लेयर है, लगभग आपको डिफेंसिव पॉइंट देते हुए दिख सकते हैं बर्गेस, बट मैं इनको यहाँ से इग्नोर कर सकता हूँ। बात करेंगे नेल्सन की, जैसा मैंने बताया दोस्तों कि एक पॉइंट पिक हो सकते हैं स्पेशली जीएल में कप्तान और वाइस कप्तान के। क्यूगुनान बहुत ज़्यादा इग्नोर प्लेयर है, बट ध्यान रखना इस टीम से सबसे ज़्यादा डिफेंसिव पॉइंट देने की क्षमता जो रखता है वो क्यूगुनान ही रखता है। भले ही फॉर्म अच्छा ना हो बट प्लेयर बहुत अच्छा है। अर्जेंटीना प्रीमियर डिवीजन खेल चुका है दोस्तों, प्लेयर के पास एक्सपीरियंस की कोई कमी नहीं है। अभी तक सीजन अच्छा नहीं गया, चार मैचेस में विदाउट गोल असिस्ट रहा है, बट दोस्तों mls में एक या दो गोल करना बड़ी बात नहीं है। पॉमिकाल की बात करें, जीएल के पिक है, आप इनको इग्नोर कर सकते हो हेड टू हेड में, एक असिस्ट कर चुके हैं, बट मैं यहाँ से इनको इग्नोर करने वाला हूँ। ओब्रियान की बात करेंगे दोस्तों, एक थ्रेट होंगे, goal scorer threat. Copa Suda America खेले हैं, चार मैचेस खेले हैं, दो गोल कर चुके हैं सुबह सूडा अमेरिका में। वहीं mls के ग्यारह मैचेस में दो गोल किए हैं, डिफेंसिव पॉइंट भी देते हैं, तो ठीक ठाक पिक है हेड टू हेड के लिए। फेरेरा की बात करेंगे दोस्तों, मुझे ये प्लेयर पेपी से भी अच्छा लगता है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं दोस्तों इफोर्ट इसका ज़्यादा होता है, ये इफोर्ट ज़्यादा लगाता है। मुझे ये प्लेयर पसंद है एज़ कंपेयर पेपी। पेपी का स्कोर ज़्यादा है, बट फेरेरा भी दोस्तों दो असिस्ट कर चुका है, बंदे के अंदर क्वालिटी अच्छी है। पिछले सीजन, पिछला सीजन इसका ज़्यादा अच्छा नहीं गया, बट दोस्तों एफसी टुल्सा से यूएसएल खेलता है, जिसमें चौदह मैचेस में छः गोल दो स्कोर किया है। वहीं पे होलिंगसेड मस्ट पिक ऑप्शन है दोस्तों, इस टीम से सबसे ज़्यादा डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं आफ्टर क्यूगनाट होलिंगसेड, और इनसे गोल स्कोरिंग थ्रेट भी हंड्रेड परसेंट रहने वाला है। बात करेंगे पेपी की दोस्तों, तो पाँच गोल कर चुके हैं, इस टीम के बेस्ट स्ट्राइकर कह सकते हैं दोस्तों, क्योंकि इनके अलावा कोई अभी है नहीं। हाँ, होलिंग सेट एक बहुत अच्छे गोल स्कोरिंग थ्रेट दिखेंगे, इनसे पेपी से भी मैक्सिमम इनका गोल स्कोरिंग थ्रेट दिखने वाला है होलिंग सेट का। तो आप अगर यहाँ से एफसी डलास फेवरेट जा रहे हो तो होलिंग सेट एक डिफरेंशियल कप्तान वाइस कप्तान के बहुत ही शानदार ऑप्शन बन सकते हैं। बात करते हैं दोस्तों इनकी टीम से सबसे ज़्यादा गोल स्कोरिंग थ्रेट यहाँ पे होलिंग सेट का दिख सकता है, उसके बाद यहाँ पे पेपी का दिख सकता है, पेपी को ट्राई कर सकते हो। बात करें दोस्तों इस टीम से सबसे ज़्यादा टेकल्स की, तो क्यूगुनान, जैसा मैंने बताया कि क्यूगुनान आपको सबसे ज़्यादा टेकल्स करते हुए दिख जाएंगे। सेकंड पे यहाँ पे होलिंग सेट सबसे ज़्यादा टेकल्स करते हुए दिख जाएंगे। थर्ड पे चे हैं, ये आपको दिख सकते हैं। सबसे ज़्यादा इंटरसेप्शन चे के आने वाले हैं। सबसे ज़्यादा पासेस यहाँ पे कंप्लीट कर सकता है स्पेशली दोस्तों क्यूगुनान। याद रखना क्यूगुनान एक डिफरेंशियल पिक हो सकता है, आप इसको ट्राई कर सकते हो। बात करते हैं दोस्तों एफसी डलास में मोस्ट गोल असिस्ट की, तो यहाँ से पेपी का पाँच गोल है, ओब्रियान का दो गोल है, हॉलिंग सेट का एक गोल तीन असिस्ट है, फेरेरा का दो गोल है और यहाँ पे ब्रिसन का एक गोल है, सीले का एक गोल है। जूरा, जूरा स्टार्ट करता है, मस्ट पिक ऑप्शन होगा क्योंकि ये पेनाल्टी भी लेगा दोस्तों, तो ये एक इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं। रिकॉर्टा एक गोल, इस प्लेयर को ध्यान रखना दोस्तों, इस प्लेयर को कहीं ना कहीं अपनी टीम में ट्राई जरूर करना। रिकॉर्टा अगर स्टार्ट करता है तो ये प्लेयर भी अच्छा है। फिलिपे का एक असिस्ट, पोमिकल का एक असिस्ट, अकोस्टा का एक असिस्ट। तो यहाँ से जो इंपॉर्टेंट पिक होते हैं स्पेशली अगर आप यहाँ से एफसी डलास फेवरेट जा रहे हो तो चे, ब्रिसन, बर्गेस और यहाँ से दोस्तों केगुनान, ओब्रियान, होलिंगसेट, पेपी, ये प्लेयर इंपॉर्टेंट होते हैं अगर आप एफसी डलास फेवरेट जा रहे हो तब। बात करते हैं दोस्तों स्कोर प्रिडिक्शन की। हर्नांडेज खेलेगा, मेरा स्कोर प्रिडिक्शन एक two one win La Galaxy, two zero भी होने के चांसेस हैं क्योंकि एफसी डलास का जो रिसेंट अवे फॉर्म है बहुत ही गंदा है। बात करते हैं अब Dream11 team preview की। तो दोस्तों अभी के लिए ये टीम मैंने बनाया है, जहाँ पे आप देख सकते हो मौरेर मेरे कप गोलकीपर हैं, तीनों मैं यहाँ पे कवर किया हूँ, स्पेशली डिफेंडर ला गैलेक्सी का डिपोय कॉलीबली, ये आपकी कॉल होगी कि आपको किसके साथ जाना है। यहाँ से मेरे वाइस कप्तान लेडजेट है, मैं हंड्रेड परसेंट कैलजेस्टन के साथ एज ए वाइस कैप्टन या दोस्तों यहाँ पे होलिंग सेट के साथ एज ए वाइस कैप्टन जा सकता हूँ। स्पेशली पहली कॉल मेरी होलिंग सेट होगा, सेकेंड मेरा कैलजेस्टन होगा। ये कॉल मैं ले सकता हूँ, ये डिसीजन मैं लास्ट मोमेंट ले सकता हूँ कि मैं एज ए वाइस कैप्टन किसके साथ जाऊँगा। मैं लेडजेट के साथ एज ए वाइस कैप्टन नहीं जाऊंगा, स्पेशली हेड टू हेड में। हाँ, आपको रिस्क नहीं लेना है तो लेडजेट एक बेस्ट ऑप्शन हो सकते हैं। क्योंकि अभी के लिए दोस्तों मैं इनके साथ रिस्क लिया हूं, आप सेफ जा सकते हो। सेफ ऑप्शन कौन सा है वो सारी चीज़ें हम डिस्कस किए हैं। ओ, ओब्रियान भी एक अच्छे पिक बन सकते हैं, ओब्रियान को आप ट्राई कर सकते हो क्योंकि दोस्तों ये बंदा दो गोल कर चुका है। फेरेरा की बात करें, अभी के लिए मैं फेरेरा के साथ गया हूँ। सेफ पेपी होगा, ध्यान रखना पेपी सेफ होगा, फेरेरा रिक्सी होगा। तो अभी के लिए मैं थोड़ा बहुत रिक्स लिया हूँ इस टीम में। ये मेरी पहली टीम है, हेड टू हेड टीम है, जहाँ पे आप इसके साथ खेल सकते हो। सेफ जाना है पेपी ले लो, सेफ जाना है क्यूगनॉन के प्लेस पे आप यहाँ से ट्राई कर सकते हो, स्पेशली फेरेरा के साथ जा सकते हो। यहाँ पे फेरेरा पेपी दोनों के साथ जा सकते हो, क्यूगनॉन को ड्रॉप करके। सेफ वाइस कप्तान यहाँ से लेडजेट होगा। होलिंग सेट भी एक बुरा ऑप्शन नहीं होने वाले हैं। वहीं पे सेफ वाइस कप्तान लेडजेट और यहाँ से पेपी हो सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो। बात करेंगे दोस्तों सेकेंड टीम की, तो ये मेरी सेकेंड टीम है। अगर यहाँ पे हर्नांडेज स्टार्ट नहीं करता है तो मैं इस टीम से खेलूँगा। बात करें थर्ड टीम की, जो जीएल की टीम है, बहुत ही ज़्यादा हाई रिस्क रिस्क है दोस्तों इस टीम में। यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, अपना कप्तान होलिंग सेट को कर सकते हो, अपना वाइस कप्तान किगुनॉन को भी कर सकते हो, तो ये रिस्क ले सकते हो। फिलहाल के लिए जो मेरी टीम है दोस्तों हेड टू हेड की, ये है। आप चाहो तो अपने अकॉर्डिंग भी चेंजेस करके खेल सकते हो। वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and best of luck. Thank you दोस्तों।